दोस्तों, बात जहां पर Channel Hacking का आता है तो वहां पर रूह कांप जाता है। यार, Channel Hacking आजकल बहुत ज़्यादा बड़ा इशू बनता जा रहा है। मेरे सर्कल में भी बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जिनके पास ये फेक मेल आ रहे हैं और उसके माध्यम से, फिशिंग के माध्यम से ये हैकिंग किया जा रहा है आजकल। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या-क्या सावधानी रखना है। यदि आप एक यूट्यूबर हैं तो आप ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप लगभग 90% सिक्योर हो जाएंगे। 100% तो मैं खुद भी सिक्योर नहीं हूँ और हैकर्स को कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन फिर भी क्या-क्या सावधानी हम अपनी तरफ से रख सकते हैं वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आप वीडियो पूरा लास्ट तक देखते रहिएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम Channel Hacking se kaise bache ये जानेंगे। तो चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अभी मैं आपको तीन मेथड बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने चैनल को लगभग 90% सिक्योर कर सकते हो। जिसमें पहला मेथड है, आप अपने चैनल का जो ओरिजिनल मेल आईडी है, जिस मेल आईडी से आपका YouTube channel अकाउंट है, उस ईमेल आईडी को गलती से भी आप कहीं पर मत दीजिएगा। आप सिर्फ उस ईमेल आईडी को ना यूट्यूब के लिए ही इस्तेमाल कीजिएगा, सिर्फ YouTube channel के लिए। बाकी आपको कहीं भी कोई भी, अगर आप किसी वेबसाइट में लॉगिन करते हैं तो आप वहाँ पर वो ईमेल आईडी मत दीजिएगा। आपको अगर कहीं पर भी मांगता है, आपको जो ज़रूरत जहाँ भी पड़ता है ना आपका मेल आईडी का, वहाँ पर आपको ऑफिशियल मेल आईडी जो आपका मेन YouTube channel से लिंक है, उस ईमेल आईडी को कहीं पर भी शेयर नहीं करना है। इवन आप बिजनेस इंक्वायरी के लिए जो अबाउट सेक्शन में डाल के रखते हैं ना मेल आईडी, या फिर जिस भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन वगैरह में आप डालते हैं बिजनेस इंक्वायरी के लिए, तो आपको अपना ओरिजिनल मेल आईडी कहीं पर भी शेयर नहीं करना है। इसके लिए आपको एक डिफ़ॉल्ट क्रिएट कर लेना है एक मेल आईडी, जिस पर आप इधर का बाकी काम करेंगे, ठीक है। तो आपको ओरिजिनल मेल आईडी आपको कहीं पर भी शेयर नहीं करना है, पहली बात। दूसरी बात, आपको हो सके अगर आपके पास अफोर्ड कर सकते हैं आप, तो आप दो मोबाइल का यूज़ कीजिए। पहला मोबाइल जिसमें आपका YouTube channel हो, सिर्फ चैनल से रिलेटेड काम होगा, बाकी का काम जो भी है वो अदर मोबाइल में होना चाहिए या फिर अदर लैपटॉप में, ठीक है। तो आपके पास अगर दो मोबाइल है तो बहुत अच्छा बात है, क्योंकि क्या है, एक मेल आईडी अगर एक अलग मोबाइल में रहेगा जो YouTube channel का है, बाकी एक मेल आईडी अलग मोबाइल में रहेगा जिसमें आप बिजनेस इंक्वायरी से रिलेटेड आप कुछ भी काम करेंगे, ठीक है, कन्वर्सेशन के लिए पब्लिकली यूज़ करेंगे उस मेल आईडी को। तो ऐसे में होगा क्या, अगर कोई भी हैकर रहेगा तो आपको हैक करेगा किसी अदर मोबाइल को, मतलब आपके चैनल पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा इससे, और आपका जो चैनल वाला मेल आईडी है ना, उस मेल आईडी को या उस मोबाइल पर आपको अदर कोई भी काम नहीं करना है, सिर्फ यूट्यूब के लिए उसको अलग से सिक्योर करके रखना है, उसमें सिर्फ यूट्यूब का काम करना है। तीसरी बात, आप अपने चैनल का टू स्टेप वेरिफिकेशन ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि टू स्टेप वेरिफिकेशन करने से क्या होता है, अगर सामने वाले को मेल आईडी और पासवर्ड पता भी चल जाता है तो ऐसे में होगा ये कि अगर लॉगिन करेगा किसी अदर डिवाइस में तो आपके पास एक बार परमिशन मांगेगा येस नो करने का। वैसे ये चीज़ बहुत ज़्यादा सिक्योर नहीं है, लेकिन फिर भी टू स्टेप वेरिफिकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कभी-कभी आपको हेल्प कर सकता है hacking से बचने में। तो दोस्तों आपको ये कैसा लगा वीडियो, अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके लेटेस्ट वीडियो से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को दबाइए। वीडियो पूरा लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए JAI HIND JAI BHARAT.